मित्रों नमस्कार, मैं Dr. Shyam Laddha, संचालक Jeevan Raksha First Aid and Resuscitation training Institute Nagpur, आज आपके सामने एक नया टॉपिक लेकर आया हूँ जिसका नाम है एम्पुटेड बॉडी पार्ट्स। मित्रों, किसी भी आघात अपघात में शरीर का कोई भी अंग शरीर से टूट के जब अलग हो जाता है, जो इस इमेज में दिखा रहा हूँ मैं, तो उस अंग को हम फिर से जोड़ सकते हैं। अब ये अंग हमने किस तरीके से प्रोटेक्ट करना चाहिए, इस पर हमने क्या फर्स्ट एड करना चाहिए ताकि हम इसे फिर से रिकंस्ट्रक्ट कर सके, तो इसका मैं विस्तारित रूप से आपको ये वीडियो दिखाने जा रहा हूँ। तो दोस्तों, सबसे पहले शरीर में किसी भी एक्सीडेंट की वजह से शरीर का कान शरीर से टूटकर अलग हो गया, कोई फिंगर से टूट के शरीर से अलग हो गए, शरीर का कोई भी पार्ट, छोटा मोटा पार्ट अगर टूट के अलग हो जाता है तो उस पार्ट को हमने कैसे हैंडल करना चाहिए ये मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। तो यहाँ पर उस अंग को आप उठाइए और उसे अगर धूल मट्टी गंदगी लगी है तो उसे सबसे पहले पानी से साफ कर लीजिए। अगर वो साफ सुथरे जगह पर वो पार्ट गिरा है टूटकर तो उसे साफ करने की जरूरत नहीं है। अब उस पार्ट को आप एक स्वच्छ पॉलीथीन में या किसी बर्तन में रखिए और उस पॉलीथीन के इर्द गिर्द या उस बर्तन के इर्द गिर्द आप ढेर सारा बर्फ रखिए, आइस, और उस पार्ट को आप उस मरीज के साथ अस्पताल ले जाइए। लेकिन आपको उसे प्लास्टिक सर्जन या ऑर्थोपेडिक सर्जन के पास ले जाना है, क्योंकि सर्जन ही उसे रिकंस्ट्रक्ट करेगा। कई बार हम किसी छोटे-मोटे अस्पताल में उसे ले जाते हैं जहाँ सर्जन अवेलेबल नहीं है, तो वो पार्ट रिकंस्ट्रक्ट नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पर आपको उस पार्ट को सर्जन के पास ले जाना है। वहाँ ले जाने के बाद वो सर्जन उसे देखेगा और उसे फिर रिकंस्ट्रक्ट करने की का प्रयास करेगा। अब ये पार्ट इस तरीके से ले जाने से क्या बेनिफिट है? कई बार लोग पार्ट उठाते हैं, वैसे ही कपड़े में उसके लपेट कर उसे Doctor के पास ले जाते हैं, Doctor उसे देखता है और उसे उठा के डस्टबिन में फेंक देता है, बोलता है कि ये पार्ट तो डेड हो गया है। शरीर में जब भी कोई पार्ट शरीर से अलग हो जाता है तो उसको ब्लड सप्लाई बंद हो जाता है। अब ब्लड सप्लाई और ऑक्सीजन सप्लाई नहीं रहने की वजह से वो पार्ट डेड हो जाता है। लेकिन अगर वो पार्ट हम माइनस डिग्री टेम्परेचर में रखकर ले जाए तो वो रिकंस्ट्रक्ट हो सकता है। इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल आपको मैं देता हूँ। हर व्यक्ति के घर में रेफ्रिजरेटर होता है, फ्रिज, और फ्रिज में हम विविध प्रकार के इटेबल्स रखते हैं और वो दो दो दिन चार चार दिन हम उसे खाते हैं, वो खराब नहीं होते क्योंकि एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर से फ्रिज का तापमान कम होता है। अब वही अगर चीज हम बाहर में रखें तो चार घंटे में वो स्पॉइल हो जाती है, लेकिन फ्रिज के अंदर चार दिन चालीस दिन भी वो रह सकती है। तो किसी भी वस्तु को, चाहे वो ईटेबल रहो या शरीर का टूटा हुआ पार्ट रहो, उसे अगर हम माइनस डिग्री टेम्परेचर में रखते हैं तो वो अधिक समय तक टिकता है। तो इस नियम के अंतर्गत हम उस पार्ट को रिकंस्ट्रक्ट कर सकते हैं और वो व्यक्ति को हम डिसेबल्ड होने से बचा सकते हैं। मित्रों, आज का मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो जरूर इसे लाइक करिए और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इसे पहुंचाइए ताकि एम्पुटेड बॉडी पार्ट को किस तरीके से हमने बचाना चाहिए इसका अवेयरनेस लोगों में आए। और Jeevan Suraksha इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। Thank you very much.